दोस्तों बात करें कि ज्यादतर लोग जो अपना खुद का बिजनस शुरू करना चाहते तो हैं उनके पास आइडियाज भी है और वे जानते हैं कि अगर वो ठीक धन से अपने खुद के बिजनस की उपर जो समय है जो इफर्ट है जो मैनत है वो अगर लगाते हैं तो भी एक successful बिजनस बना सकते हैं बट फिर भी किसी डर की वज़ासे ज्यादतर लोग अपना खुद का बिजनस नहीं कर पाते हैं और इस डर में जो सबसीर बड़ा मेन जो कारण है वो यह होता है कि ज्यादतर लोग ऐसा सोचते है कि उनके पास बिजनस की जो परियाप सीक्षा है ज हमें यही समझाने की कोईस करते हैं कि अगर आप अपना खुद का बिजनस शुरू करना चाहते हैं चाहें वो श्टार्ट अप हो या कोई छोटा बड़ा बिजनस हो तो वहां पर आपको ये चीजे जो रोक रही है कि आपके पास परियाप सिक्षा नहीं है आपके बिजनस कॉंसेप्ट को समझने की जरूरत होती है और सबसे अच्छी बात यह है कि आप ये बिजनस कॉंसेप्ट बीना किसी MBA स्कूल पे जाये हुए भी सीख सकते हैं तो यहां पर अगर आप बिजनस स्कूल नहीं गये हुए हैं आपके बस MBA डिगरी नहीं है और आप बिजनस शुरू करने से पहले लगता है तो दोस्तों आपकी शुरुदा के लिए मैं एक नया वीडियो स्रीज शुरू कर रहा हूं जिसमें हम इस पर्शनल MBA बुक समरी को पूरे डीटेल्स में समझने की कोसिस करेंगे और आज के इस वीडियो में इस बुक के तो पहला च चाते हैं तो बिजनस के सिंप्लिफाइड जो कॉंसेट है क्या है जो जरूरी होता है जो जरूरी होते हैं बिजनस को सकस्छुब बनाने के बहुत उटार चाड़ा है, बहुत ज़ंजर का काम है, तो यह सारी डरों को अपने दूर करने के लिए आपको यह किताब ज़रूर पढ़ने चाहिए, कि वास्तों में बिजनेस सरल है, अगर आप इसके कॉंसेट को ठीक ज़ंजर समझते हैं, तो और उस बिजनेस कॉंसेट को समझजे के लिए आप इसके दाप को ज़रूर पढ़ सकते हैं इसके अलबा ऑथर ये भी कहते हैं कि अगर आप बिसनस वरूर करना चाहते हैं ये कोई भी काम करना चाहते हैं तो वहाँ पर उस काम से डिलेटेड सारी चीजें आपको ज़रने की ज़रूत नहीं है याने कि आपको किसी काम को अगर करना है तो उसमें आपको PhD करने की ज़रूत नहीं है बलकि जैसा 80-20 रूल कहता है कि अगर आप 20% जो important concept है उसे आप समझ जाते हैं तो आप उस चीज को कर सकते हैं जोग भी काम हो तो चाहे वो business हो तो कोई और चीज हो बिजनस में भी आपको हर चीज जानने की ज़रूत नहीं है आपको जो important concept है वो समझने की ज़रूत है और author इस book में वो सारे concept बताते हैं जो आपको जानने चाहिए समझने चाहिए और इसलिए आपको यह किताब ज़रूर पढ़नी चाहिए इसके अलबा author एक Ralph Waldo Immersion का quote mention करते हैं जिसमें कहते हैं कि जिसका मतब यह है कि जहाए बिजनस हो यह कोई भी दूसरा काम हो उसे करने के कोई सारे अलग अलग तरीके हो सकते हैं लाखो अलग तरीके हो बात करें principles की fundamentals की तो वो बहुत थोड़े होते हैं और यह business के उपर भी लागू होता है कि अगर आप business भी करना चाहते हैं तो business करने की हजारों तरीके भले हो सकते हैं बाट fundamental concept होते हैं वो अगर आप समझते हैं यहाँ पर fundamentals को principles को समझना चाहते हैं जो कि किसी business को सफल बने के जरूरी होते हैं तो आपको एक किताब जरूर पढ़ने चाहिए इसके बाद एक और चीज़ जो business सुरूर करने के जरूरी होता है वो होता है experience का होना तो यहाँ पर अगर आपके पास कोई experience नहीं है तो आप इस किताब के साथ सुरूरात कर सकते हैं किताब पढ़ने में इस किताब के concept को समझने में कोई भी नुकसान नहीं है आप इस किताब से वो सारे concept समझ कर वो सारे experience ले सकते हैं जो कि सफल लोगों ने सफल बिजनेस बनाने में यूज किया हुआ है तो अगर आपके पास को एक्परियेंस नहीं है तो आप इस किताब को सुरुआत कर सकते हैं इससे आपको जरूर एक्परियेंस गेन होगा आपको समझ आएगे, अनर्शेंडिंग आएगे कैसे बिजनेस वर्क करता है इसके लबा इस किताब में आपको हो सकता है कि सारे एंसर ना मिले सारे जवाब ना मिले बट जो important questions है जो आपके इमान में जो महतरपूर शवाल है जो कि किसी बिजनस को शुरू करने से पहले होता है वो सवालों के जवाब आपको जरूर मिल सकते हैं और आप questions raise कर सकते हैं और सही question पूछने पे सही answer मिल जाता है अगर आप ढूडेंगे तो जवाब मिल जाता है इसलिए सही question कैसे पूछा जाता है बिजनस में से राइट question क्या है वो समझने के लिए भी आपको ये किताब जरूर पढ़नी चाहिए इसके लाबा आथर यहां पे mental models के उपर बात करते हैं ना कि methods के उपर जैसा आमने पहले कहा कि तरीकों के उपर नहीं बलकि जो models है जो concept है वो important है और जैसा चारली मंगर या Warren Buffett हमेसा कहते हैं कि भले ही चारली मंगर ने कभी बिजनस के पढ़ाई नहीं की बट उन्होंने जो mental models develop किये हुए है बिजनस के लिए उससे वो किसी बिजनस को 60 सकेंद के अंदर समझ जाते हैं कि उस बिजनस में सफल होने के chances कितने हैं और अज सफल होने के chances कितने हैं इसके लवा आप अगर बिजनस सुरू करना चाहते हैं तो आप इस book को as a crash business course भी समझ सकते हैं जो कि आप किताब पढ़कर वो सारी जनकारी हासिल कर सकते हैं जो कि किसी बिजनस को सफल बनाने के लिए बहुत ज़्यादा important है तो I hope कि अब आपके पास enough reason है जिसके कानड़ आपको इस किताब जरूर पढ़ने चाहिए तो आगे आने वाले वीडियो में मैं इस किताब से जो भी important concepts है उसके बारे में एक एक वीडियो बना कर detail में आपसे discuss करूँगा तो आपको इस series कैसे लगी आप इस series के बारे में क्या सोचते हैं आप मुझे comment कर बता सकते हैं इस वीडियो में बस इतना ही मिलते है अगले वीडियो में तब तक के लिए आपको इस वीडियो को पूरा देखने के लिए और हमारे साथ जूरे लेने ले आपका दिल से बहुत बहुत धन्यवाद